ICAR National Institute of Biotic Stress Management N I B S M Raipur की स्थापना बारहवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत वर्ष 2012 में किया गया। इस संस्थान का मैंडेट कृषि शोध, शिक्षा एवं विस्तार है। आउटरीच योजनाओं की शुरुआत 2015 से की गई। अनुसूचित जाति उप योजना एस सी एस पी, जनजातीय उप योजना T S P, N E H कार्यक्रम, मेरा गांव मेरा गौरव कार्यक्रम M G M G, farmers first परियोजना, बायोटेक किसान हब, डी बी टी का अखिल भारतीय कार्यक्रम। इन सभी आउटरीच योजनाओं का क्रियान्वयन इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के अंतर्गत सात कृषि विज्ञान केंद्रों के सहयोग से छत्तीसगढ़ राज्य के लगभग 16,500 किसानों को लाभान्वित किया गया, जिसका विवरण इस प्रकार है। भारत सरकार बहुआयामी दृष्टिकोण से अनुसूचित जातियों के सामाजिक एवं आर्थिक विकास के लिए अनुसूचित जाति उप योजना एस सी एस पी को लागू किया गया। ICAR-NIBSM Raipur में अनुसूचित जाति उप योजना का कार्यान्वयन वर्ष 2019-2020 से किया जा रहा है। इस योजना का क्रियान्वयन छत्तीसगढ़ राज्य के पांच जिलों दुर्ग, रायपुर, महासमुंद, बलौदा बाजार, रायगढ़ और जशपुर में किया गया, जिसमें वर्षवार लाभान्वित किसानों की संख्या वर्ष 2019-20 1140, वर्ष 2020-21 523, वर्ष 2021-22 584 है। इस योजना की गतिविधियों में वैज्ञानिक कृषि तकनीकों के प्रशिक्षण और उच्च किस्मों के धान एवं दलहनी फसलों जैसे चना, अरहर के बीजों का वितरण, फलों व सब्जी जैसे टमाटर, बैंगन, मिर्च, भिंडी, आलू के बीज एवं पौध का वितरण किया गया। इसके साथ ही किसानों में औषधीय एवं सुगंधीय पौधों के प्रति जागरूकता के लिए औषधीय एवं सुगंधीय पौधों जैसे एलोवेरा, नींबू घास, कालमेघ, गुड़मार, सिट्रोनेला घास इत्यादि के बीज एवं पौध का वितरित किया गया तथा उनकी खेती की विधि एवं उपयोग पर प्रशिक्षण भी दिया गया। पशुपालन की दिशा में जागरूकता एवं बढ़ावा देने के लिए पशुधन और कुक्कुट की उन्नत नस्लों में सिरोही नस्ल की बकरियां, कड़कनाथ और वनराजा मुर्गी के चूजे, टी एंड डी पिगलेट और सफेद पेकिन बतखों का वितरण कर उनके पालन के बारे में किसानों को जानकारी की गई। पौध संरक्षण की दिशा में जागरूकता पैदा करने एवं कीटनाशकों के सुरक्षित उपयोग के लिए संस्थान द्वारा पौध संरक्षण किट जिसमें हस्तचलित sprayer machine, apron, gumboot, mask इत्यादि का वितरण कर उनके उपयोग करने के बारे में ट्रेनिंग दी गई। कृषि प्रसंस्करण इकाइयाँ, मशीनों जैसे विद्युत संचालित वन दो एच पी आटा चक्की, दाल मिल, मसाला ग्राइंडर, आयल स्पैले, धान मिल, बहुउद्देशीय अनाज मिल।
अनाज क्लीनर एवं विनोवर का वितरण एवं दो कृषि प्रसंस्करण यूनिट की स्थापना किया गया। कृषि उपकरणों जैसे अंबिका धान weeder, seed drill machine, happy seeder, hand weeder, hoe, बियाई हल, बीज उपचार ड्रम, मक्का शेलर, तेंदुआ लोहे का हल, कोनो वीडर, मेड़ मेकर, श्री से धान बुवाई यंत्र, जल भंडारण टैंक इत्यादि का वितरण किया गया। इसमें साथ ही अनाज एवं बीज के कटाई के बाद का नुकसान को कम करने के लिए अनाज एवं बीज के भंडारण हेतु 50 एवं 100 किलोग्राम क्षमता वाली सीड स्टोरेज बिन का वितरण किया गया। मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए संस्थान द्वारा 200 मधुमक्खी पालन बॉक्स, मधुमक्खी एवं शहद निकालने की मशीनों का वितरण किया गया। साथ ही सोलर एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए तीन हॉर्स पावर के दो सोलर पंप का वितरण कर दो गाँव में स्थापित किए गए। किसानों को प्रशिक्षण और प्रदर्शन के लिए संस्थान परिसर में पशुधन आधारित एकीकृत कृषि प्रणाली इफ्स की एक मॉडल इकाई के रूप में विकसित किया गया है, जिसमें किसानों की आय को दुगुना करने के साथ साथ संतुलित कृषि प्रणाली पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है। ICAR-NIBSM रायपुर में किसान आवासीय प्रशिक्षण छात्रावास की सुविधा के साथ एससीएसपी और टीएसपी के तहत एक प्रशिक्षण घटक भी शुरू किया गया है। कृषक आवासीय छात्रावास का उद्घाटन संस्थान के 11वें स्थापना दिवस के अवसर पर दिनांक 10 अक्टूबर 2022 डॉक्टर अशोक दलवई, मुख्य कार्यकारी अधिकारी, राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकरण, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार के द्वारा किया गया। ये सुविधा एससीएसपी और टीएसपी योजना के तहत लाभार्थी किसानों के अल्पावधि आवासीय प्रशिक्षण के संचालन के लिए विकसित की गई है। इसके साथ संस्थान द्वारा किसानों के लिए एक दिवसीय ऑफ कैंपस कम प्रोग्राम का आयोजन किया जा रहा है, जिसके तहत किसानों को फार्मर्स फर्स्ट साइट, कसडोल तथा कृषि विज्ञान केंद्र महासमुंद का भ्रमण कराया गया। हाल ही में जनजातीय योजना के तहत किसानों के दो दिवसीय जैव उर्वरकों एवं जैव नियंत्रक एजेंटों के उत्पादन एवं अनुप्रयोग पर आवासीय ट्रेनिंग का आयोजन किया गया, जिसमें 26 किसानों को ट्रेनिंग दी गई। इन सभी कार्यक्रमों के माध्यम से किसानों एवं कृषक महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए नई तकनीकों के बारे में जानकारी एवं उन्नत किस्मों के बीज एवं बकरी व मुर्गी से किसानों की आय में वृद्धि हुई है और बकरी पालन, मुर्गी पालन और पशुधन आधारित एकीकृत कृषि प्रणाली को महिला कृषकों द्वारा अपनाया गया है। जनजातीय उप योजना टीएसपी। हमारे संस्थान में जनजातीय उपयोजना का कार्यान्वयन सन 2018-19 में किया गया। इस योजना के तहत छत्तीसगढ़ के आदिवासी बहुल जिले जशपुर, कांकेर, राजनांदगांव, रायगढ़ एवं महासमुंद चुने गए। साथ ही शहरी क्षेत्र रायपुर के आदिवासी हितग्राहियों को भी इस योजना का लाभ दिया गया। इस योजना के कार्यान्वयन के लिए संबंधित कृषि विज्ञान केंद्र का भी भरपूर सहयोग रहा।
इस योजना के तहत आयोजित गतिविधियों में वैज्ञानिक खेती के प्रशिक्षण और प्रदर्शन का आयोजन, उन्नत किस्मों की रोपण सामग्री का वितरण, कृषि उपकरणों का वितरण और पशुधन और कुक्कुट की उन्नत नस्लों का वितरण सम्मिलित है। आम, नींबू, पपीता, ड्रैगन फल, लीची, नाशपाती, स्ट्रॉबेरी, ब्रोकली और औषधीय पौधे लाभार्थी किसानों को सौंपे गए। उन्नत किस्म के फसल बीजों का वितरण धान, अरहर, चना और आलू के बीज हैं। वितरित किए गए कृषि उपकरणों में लाख प्रसंस्करण इकाई, शहद निष्कर्षण मशीन, दरांती, धान ड्रम सीडर, भंडारण बक्से, एसआरआई मार्कर, धान ट्रांसप्लांटर, अंबिका धान वीडर, बियाई हल, मक्का शेला, तेंदुआ लोहे का हल आदि है। साथ ही आदिवासी किसानों को समूह में कृषि यंत्र रीपर और थ्रेसर भी दिए गए, जिससे उनके फसलों की समय पर कटाई हो सके व उत्पादन के लागत में भी कमी हो सके। वितरित पशुधन और कुक्कुट की उन्नत नस्लों में सिरोही बकरियां, वनराजा चूजे, टी एंड डी सूकर के बच्चे, जापानी बटेर और खाकी कैम्पबेल, व्हाइट पेकिन बतख के चूजे शामिल हैं। जंगल की तराई में बस रहे आदिवासी किसानों को मधुमक्खी पालन की विशेष प्रशिक्षण दी गई एवं मधुमक्खी की पेटियां एवं शहद निष्कर्षण मशीन दी गई। इसी प्रकार बटेर पालन, मशरूम उत्पादन पर प्रशिक्षण दिया गया, जिससे आदिवासी किसान अपना छोटा मोटा व्यवसाय शुरू कर सके। साल भर पैदावार कर पाने के लिए चूजे, उनके खाने पीने के बर्तन, अंडे से चूजे निकालने की मशीन, मशरूम बीज व अन्य जरूरी सामान दिया गया, जिससे उनको प्रारंभिक लागत की समस्या न हो। भूमिहीन आदिवासी महिलाओं की आमदनी बढ़ाने के लिए सिलाई मशीनें दी गई, जिससे वो स्वावलंबी बन सके व अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मल्टीग्रेन मिले, दाल मील आदि दिए गए, जिससे वो खाली समय का उपयोग कर कुछ आमदनी कमा सके। साल भर फसल उगाने के उद्देश्य से किसानों के दो समूह को सोलर पंप भी प्रदान किए गए। इस योजना के प्रयासों से किसानों ने विशेष रूप से बकरी पालन, मुर्गी पालन और बटेर पालन, सुअर पालन, मधुमक्खी पालन और मशरूम की खेती को काफी हद तक फायदेमंद पाया एवं अपने छोटे व्यवसाय के रूप में अपनाया है। एनईएच कार्यक्रम 2019-22 ICAR-NIBSM Raipur ने 2019-20 के दौरान एनएएच कार्यक्रम की शुरुआत की। North Eastern Hill University, Shillong, Meghalaya और तुरा कैंपस में इसके ऊष्मायन केंद्र को वेस्ट गारो हिल्स में कृषि उद्यमों के एकीकरण के माध्यम से किसान की आजीविका में सुधार के लिए इस कार्यक्रम के कार्यान्वयन के लिए नोडल सहयोगी केंद्र के रूप में पहचाना गया। इसके अंतर्गत फसल, पशुधन, कृषि उद्यम, बागवानी और एनआरएम आधारित मॉड्यूल को अपनाया गया।
2020-21 में हमने एनएएच क्षेत्र के अन्य हिस्सों में गतिविधियों का विस्तार करने के लिए सहयोगी केंद्र के रूप में सीएयू इम्फाल को शामिल किया है। इसमें सात पूर्वोत्तर राज्यों असम, मिजोरम, सिक्किम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और मेघालय से 1210 से अधिक किसान परिवार, 33 गाँव, 10 जिले शामिल हैं। क्षमता निर्माण पहल के रूप में बहुप्रौद्योगिकी परीक्षण केंद्र और व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्र और सीएयू और एनईएचयू के विस्तार शिक्षा निदेशालय द्वारा 25 से अधिक प्रशिक्षण आयोजित किए गए। विशेष रूप से ICAR-NIBSM और एनएएचयू ने मेघालय राज्य के पश्चिमी गारो हिल्स में ग्रामीण गाँव को शहद गाँव में बदल दिया। मेरा गाँव मेरा गौरव एमजीएमजी कार्यक्रम 2015-2022। एमजीएमजी कार्यक्रम के तहत दो जिलों के 15 गाँवों का चयन किया गया है, जिसमें रायपुर जिले के ब्लॉक धरसीवा और तिल्दा और दुर्ग जिले के ब्लॉक पाटन और दुर्ग ब्लॉक के गाँवों का चयन किया गया। ICAR National Institute of Biotic Stress Management, Raipur में 2015 से मेरा गाँव मेरा गौरव एमजीएमजी कार्यक्रम लागू किया और एमजीएमजी कार्यक्रम के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए वैज्ञानिकों की तीन बहुविषयक टीमों का गठन किया। ICAR-NIBSM वैज्ञानिकों की मेरा गाँव मेरा गौरव एमजीएमजी टीमों ने हर महीने प्रदर्शनों, बैठकों, गोष्ठियों और मोबाइल सलाह, साहित्य एवं विभिन्न योजनाओं के संबंध में जागरूकता अभियान चलाया गया और व्यक्तिगत दौरे का आयोजन करके विभिन्न पहलुओं पर चयनित गाँवों के किसानों को जानकारी प्रदान की। इस पहल के तहत कुल मिलाकर 1035 किसान परिवार लाभान्वित हुए। फार्मर्स फर्स्ट परियोजना। फार्मर फर्स्ट परियोजना को आदिवासी किसानों की आजीविका में सुधार के लिए विभिन्न कृषि उद्यमों को एकीकरण करके प्रारंभ किया गया है। इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार जिले के कसडोल ब्लॉक के पाँच आदिवासी गाँवों के समूह को चयन किया गया है, जहाँ फसल, पशुधन, कृषि उद्यम, बागवानी और एनआरएम आधारित मॉड्यूल को स्थापित किया गया है। इस कार्यक्रम के तहत 634 से अधिक आदिवासी किसान परिवार लाभान्वित हुए तथा कुल चौवन उन्नत कृषि तकनीकों जैसे धान के बाद दलहन, बकरी पालन, कड़कनाथ मुर्गी पालन, मशरूम उत्पादन, अजोला उत्पादन, पोषण गृह उद्यान, सब्जी उत्पादन के लिए ड्रिप और पॉली मल्चिंग के साथ कम लागत वाले पॉली हाउस और पर्यावरण के अनुकूल कीट प्रबंधन आदि को स्थापित किया गया। उसके अतिरिक्त किसान संचार केंद्र, कस्टम हायरिंग सेंटर, कृषि प्रसंस्करण केंद्र आदि भी स्थापित किया गया, जिससे आदिवासी कृषक समुदाय की सामाजिक आर्थिक स्थिति में ठोस परिवर्तन आया। चयनित गाँवों में 34 प्रतिशत कृषक महिलाओं और 20 प्रतिशत ग्रामीण युवाओं को कृषि गतिविधियों में आकर्षित किया, जिससे 26 प्रतिशत तक मौसमी पलायन में कमी आया है। इस कार्यक्रम के तहत कुल मिलाकर 515 क्षमता निर्माण कार्यक्रम आयोजित किए गए, जिसमें 8,417 आदिवासी किसान लाभान्वित हुए। बायोटेक किसान हब के तहत डीबीटी का अखिल भारतीय कार्यक्रम।
डीबीटी बायोटेक किसान हब की शुरुआत 2020 में की गई। इस परियोजना के तहत तीन महत्वाकांक्षी जिले कोरबा, राजनांदगांव और महासमुंद का चयन किया गया तथा संबंधित कृषि विज्ञान केंद्रों को कार्यक्रम के क्रियान्वयन के लिए उप केंद्रों के रूप में चिन्हित किया गया। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य उन्नत चावल किस्मों जैसे सूखा सहिष्णु, बीपीएच प्रतिरोधी किस्मों, जैव प्रौद्योगिकी दृष्टिकोण के माध्यम से विकसित पोषक तत्वों से भरपूर चावल की किस्मों, बायोएजेंट्स के अनुप्रयोग को लोकप्रिय बनाना है। इस कार्यक्रम में कुल 15 गाँव से 150 किसान परिवारों को शामिल किया और 29 से अधिक कृषि तकनीकों जैसे उन्नत सब्जी उत्पादन तकनीक, कम लागत वाली संरक्षित खेती, बकरी पालन, कड़कनाथ मुर्गी पालन, बटेर पालन, जैव उर्वरकों का उपयोग एवं बायोफोर्टिफाइड चावल की किस्म के माध्यम से किसान की आय में बढ़ोतरी किया गया। इसके अलावा क्षमता निर्माण की पहल के रूप में 374 से अधिक क्षमता निर्माण कार्यक्रमों का आयोजन किया है, जिसमें क्षेत्र प्रदर्शन, प्रशिक्षण, प्रदर्शन यात्रा और किसान वैज्ञानिक परिचर्चा शामिल हैं और इस कार्यक्रम के तहत ग्यारह हजार पाँच सौ इक्यावन किसान लाभान्वित हुए हैं। किसान फेलोशिप कार्यक्रम के तहत तीनों आकांक्षी जिलों से कुल 120 किसान लाभान्वित हुए। उपरोक्त सभी योजनाओं के अलावा संस्थान द्वारा स्कूल के बच्चों एवं महिला के लिए फोल्डस्कोप के उपयोग के बारे में प्रशिक्षण दिया गया। कृषि एवं स्वच्छता संबंधित जागरूकता अभियान संस्थान द्वारा चलाया जा रहा है। किसानों को ड्रोन के उपयोग पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है। ड्रोन के प्रशिक्षण का प्रसारण दूरदर्शन पर भी किया गया। इसके अतिरिक्त एक गाँव को बायोटिक स्ट्रेस फ्री विलेज अपनाया गया है, जिसमें कृषि, पशुपालन एवं पादप रोग संरक्षण एवं ड्रोन के उपयोग एवं किसानों की आय को दोगुनी करने पर प्रशिक्षण दिया जाएगा।